नमस्कार आप देख रहे हैं प्रियाग एक्स्प्रेस नियूज इस वक्त की खबर मधिप्रदेश के रिवा से जहां रिवा में शिव बारात आयोजन समेती द्वारा निकाली जाएगी भव शिव बारात की शोभा यात्रा बैजो धर्मसाला से निकलेगी यात्रा खबर मधिप्रदेश के रिवा से जहां महाशिव रात्री के पर्व के आसर पर बागवान भोलेनात की भव बारात वेंकट रोड इस्तेथ बैजो धर्मसाला से सुबा नौ बजे निकाली जारी है इस संबंध में आयोजन समीती ने प्रिस कॉन्फरेंस कर मेडिया को जानकारी देते हुए बताया कि महाशिव रात्री के दिन पच्मटा आस्रम में दुपहर एक बजे से शाम छे बजे तक भविसांस्कृतिक कारिक्रम के साथ विशाल भंडारे का आयोजन भी किया गया है आपको बता दें इस अफसर पर इलाहाबाद के तरूर चोपरा ग्रुप द्वारा भविसांस्कृतिक कारिक्रम प्रस्तूत किया जाएगा वहीं इस बार खास बात तो ये है कि समीती द्वारा महाशिवरात्री के अवसर पश्मता आस्रम में एक ही बरतन में 5000 किलो ग्राम खिचडी महाप्रिशाद का वित्रण भी किया जाएगा देखे आयोजन समीती ने प्रस्वारता कर क्या जानकारी दी प्रियाग एक्स्प्रेस ने उसके लिए रिवा मधिप्रदेश से डिस्ट्रिक्ट रैम रिपोर्टर रुहित पाटिल के रिपोर्ट यहां इस बार मैं आपसे अन्रोद करना चाहता हूं या जो आनद मैं है या कारिकम जो है रिवा का यह एक एहत्यासिक होने जा रहा है यह हमको भी समझ में नहीं आ रहा है लेकिन अंदर से एक दिल की आवाज आ रही हमको इस बार कुछ भगवान चाहा है लोग उम्रेंग रहेंगे खिचड़ी का महापरशाद अदबुत दो मेहने से लगातार त्यारी होते हुए हमारे कमलेज भईया प्रतीक भईया अनिल भईया सुमीद भईया हमारे निकी मुदर्माल बिनो मामा जी बिश्नोई जी प्रतीक पांडे जी यह दिन को दिन नहीं समझा रात को र पानिया, पानिया κάνर वार इसमें नाप के हुए है, पुरा उश्में प्यमाने दोरा नाप दोरा हो रही है उसमें उन्गयामनं फोगालो, इन्गयामन फोगदी की खिच्चरी बिनेगी, जिसमें वर्ल्ड रिकार्ड बनाने हम लोग जाहेंगे, अब वह महापरशाद, वह अम्रित परशाद वो पूरे रीवा जन्मानस लोग परशाद को खिनार करने आएंगे इस बार इस बार अद्भूत कारक्रम होने जा रहे हैं इस कारक्रम को देखने के लिए लोग दूर दूर से इस बार आएंगे और इस बार जो परशार भगवान का जो लोगों में सुविभक्तों में ऐसी ललक लगी हुई है ये करक्रम कब हो कब हो कब हो कब हो हम कब को देखने को मिलेगा ऐसी ललग लगी है ऐसी सुविभक्तों की महिमा इस बार रहोगी सुविभराद आयोजन कल्यान समित के द्वारा इस बार बरात का हंडारे का और एक बार महा रिकार्ड इंक्यामन सो क्लो खिचड़ी का एक वर्ल्ड रिकार्ड बनाने हम लोग जारे पूरी टीम हमारी बनने जा रही है इस बार हवान की करबा से हमारे मुखबर बजों के आशिरवास से इस बार हम लोग बैजुद हरम साला से पूरी धूम धाम की तरह से इस बार उजहेंजे महा काल एक नए रूप के रूप से आएंगे नए रूप से आएंगे और बराद की इस बार जो लंबाई चुलाई रहेगी क्रीबंट एक से डेठ किलम्मिटर की बराद की लंबाई रहेगी उसमें बिविन तरह के करीकाम होंगे उसमें जैसे धर्म काद्वज रहेगा ढोर नगाडे रहेंगे काशिब शुनाज जी की पालकी रहेगी सہनाई रहेगा उंट खोड़े रन्डोडी के कला कार ऊजयन के महा काल की पाल्की पजमटा आस्रम के महान जी रहेंगे हमारे स्वामी जी छंका धमाल रहेंगे नित्र काली रहेंगी अगोरी नित्र आदा बदा रहा हूं आदा आ जब देखने आएंगे तब आपको आनद आएगा और देखने का आनद आएगा जब मैं पूरा बदा दूना तो अतनुना आनद नहीं आएगा साथियों इसी तरह अपने एक और कारक्म हुआ है महिला सक्तियों का माताओं का बहनों का 16 तरिकोहल्दी और मेहिंदी का कारिकम तीन बजे बैजुद हरम साराम होगा वहाँ केवल महिला सक्ति का होगा उसमें भप कारक्म हो रहा है मैं सभी से निवेधन करूँगा माताओं से उस दिन उस दिन सभी मैला आए बहने सब पहुंचने का कश्ट करें जो इंक्यामन सो किलों की खिचडी बन रही है यह बड़ डिकार्ट बनने जा रहा है यह रीवा के लिए नहीं अपने मद्द प्रदेश के लिए एक नई गटना होगी और शुभक्तों के लिए बड़े उत्साह का विश्य है दूसरी बात यह हो रही है कि बरात तो कई वर्सों से निकल रही है एक नया कार्कम आयुजित किया गया है कि माता पार्वती के हल्दी और चंदन और महंदी लेडी संगीत का कार्कम वैजो धरम साला में एतिहासिक वैजो धरम साला में सोला तारीक को तीन बजे से आयुजित है महिला सक्ति उसमें आमंत्रित हैं जहां तक जो जानकारी मिले हमारी महिला बहने वहां आ सकती हैं यह दो हमारे नए कार्कम और जैसा कि अभी बताया गया कि तरुन चोपडा गुरुप के में कलाकार जो आ रहे हैं कानपूर से हैं इलावाद से हैं मुंबई से हैं तो ऐसे कलाकारण के द्वारा वहां बरात पहुचने के बाद सांस्कृतिक कारकम नित्ते चलते रहेंगे उसी में जो है बहुत सी जहांकियों का भी कारकम रहेगा और बरात का जो विशेश आकर्षन रहेगा बरात पे इस बार भगवान भुलेनात की जो अजभुच जहांकियां निकलेंगी उसमें से एक रामिस्ट्रम पूजा की जहांकी रहेगी भगवान भुलेनात की बरात नंदी में सबार होकर निकलेगी लंकापती रामण और हन्मान जी का समवाद एक जहांकी पर रहेगा राधा क्रिष्ण की रासलील रहेगी और अमर्दनात गुफा में भगवान भुलेनात माता पार्वती को जो ब्रह्म ज्यान की प्राप्ति कराते हैं उसकी जहांकी रहेगी जहांकी में एक देश भक्ति से उत्प्रोत जहांकी रहेगी और उसके साथ ही एक जहांकी में काली नरत्य है जो की काली जी का तांडव नत्य उसमें होगा और भगवान भोलेनाथ की बरात एक पैदल भी चलेगी जो उसके बराती होंगे पैदल चलेगे यह इसे साकरसान रहेगा बरत और 108 जगा बरात का स्वागत किया जाएगा लोगों ने अपने अपने नाम लिखाए हैं कि हम यहां यहां स्वागत करेंगे करनों की इस बर्स पंद्रहवी बरात हैं जो की बैजू धरम साला से स्टेचू चौरहा साई मंदिर चक्रदर सिटी सेंटर सिल्फी प्लाज़ा दीव लाट स्वागत भवान प्रकास्चो रहा इस्टेचू चौरहा पोर्ड रोड यसके स्कूल से होकर पच्मठा पास्रम में पहुंचेगी जहां पर शीव विवा का आयोजन होगा और साथी विशाल भंडारी का भी आयोजन किये गया है कि इसमें जो कलाकार आ रहे हैं पूर्जी गड़ेश बंदना जो में गुरूप है तरुन चौपडा गूप इलावाद से आ रहा है उसके साथ में बांबे से भी बनारों तो बांबे से कलाका रहा है यह जो हम लोग एसिया रिकार्ट की बाते कर रहे हैं यह पूरे देश प्रदेश के लिए गर्व का विश्य है और यह जो इसका कड़ाहा बनकर आया है इसका वज़ें है बारा सो किलो यह कड़ाहा दो तीन लिगे से साइज वहριं दस दस बाईज więcej यह है और इसके साथ जो इसका चूला बनाया गया है उसकी साइज भी दस बाईज पांच और उसकी हम लोग Πैस्ति कम दो मेने से लगातार हम लोग लगी पूरी टीम लगी है हमारी और इसको जो रूप दिया-गया है वह महाप्रसाद का रू इसका जो भी इसमें सामक्री पढ़नी है वो सारी विस्था है लगवग हो चुकी है बस ये अंतिम रूप देने का समय है कल हम लोग जब बजार में निमंत्रा बाट रहे तो लोगों में इतना जवर्जस्त उसा है कि जैसे वो पुरे सहर को खुदी सजाने के लिए तैयार है इस बार फुरे सहर के लोग तो ये देवो की देव महादेव की जो पराद इस बार होने वाली ये बहुत अद्गुत है और ये हमारे सहर का इट बहुत बड़ा नाम लिखेगी आंगे चुछे